हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome to my youtube channel. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे फल क्या होता है, यानी fruit के बारे में। फल कितने प्रकार का होता है, सत्य और असत्य फल के बारे में पढ़ेंगे और अनिषेक फलन के बारे में आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे youtube channel cp study को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं फल की, कि fruit क्या होता है। परागण तथा निषेचन क्रिया के पश्चात बीजांड बीज में बदल जाता है, यानी जो परागण या निषेचन क्रिया होती है उसके फलस्वरूप जो बीजांड होता है, जो बीजांड होता है वो इस प्रकार से होता है। यह क्रिया किस में बदल जाती है, बीज में कन्वर्ट हो जाती है। और पुष्प का अंडाशय, ये जो पुष्प होता है इसका ये जो अंडाशय होता है, फूली हुई जो स्ट्रक्चर होती है ये अंडाशय होता है, यह वृद्धि करके किस में कन्वर्ट हो जाता है, फल में बदल जाता है। यानी कहने का मतलब ये है कि पुष्प में निषेचन के बाद अंडाशय से बनने वाली विशेष प्रकार की जो स्ट्रक्चर होती है उसे क्या कहते हैं, fruit या फल कहते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं कि जो फल होता है उसके प्रमुख भाग कौन-कौन से होते हैं। जो फल होता है उसके प्रमुख भाग दो होते हैं, कौन-कौन से, फल भित्ति fruit वाल और दूसरा है बीज यानी सीड। इसके बाद में हम बात करते हैं, सबसे पहला पॉइंट है फल भित्ति fruit वॉल। यह अंडाशय की भित्ति से बनती है। फल भित्ति पतली या मोटी हो सकती है। मोटी होने के प्राय तीन परतों में विभक्त होती है, यानी जो फल भित्ति होती है वह किससे बनती है, पुष्प के अंडाशय से बनती है और यह तीन प्रकार की होती है। बाह्य फल भित्ति यानी एपिकार्प, मध्य फल भित्ति यानी मीजोकार्प और अंतः फल भित्ति यानी एंडोकार्प। इसके बाद में दूसरा पॉइंट है बीज यानी सीड। सीड का निर्माण किससे होता है, हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि बीज का निर्माण बीजांड से होता है। इसके बाद में हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे सत्य और असत्य फलों के बारे में, true and false fruit. सबसे पहला पॉइंट है सत्य फल क्या होता है यानी true fruit. जब फल का विकास केवल पुष्प के अंडाशय से होता है तो उसे क्या कहते हैं, true फल या सत्य फल। यानी जो फल होता है उसका निर्माण किससे होता है, अंडाशय से होता है, वही क्या होता है, सत्य फल। दूसरा पॉइंट है असत्य फल या कूट फल या मिथ्या फल या false fruit. कभी-कभी अंडाशय के अतिरिक्त भाग यानी ऐसा फल जिसका निर्माण अंडाशय से ना होकर पुष्प के किसी अन्य भाग जैसे पुष्पासन, कैलिक्स आदि से फल का निर्माण होता है, ऐसे फलों को क्या कहते हैं, false fruit या असत्य फल अथवा कूट फल कहते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं असत्य फलों के कुछ उदाहरण यानी एग्जाम्पल देखें। सेब, नाशपाती, स्ट्रॉबेरी, काजू आदि। शहतूत में परिदल गूदेदार रसीले होकर खाने योग्य भाग बनाते हैं। यानी शहतूत होता है उसका जो खाने योग्य भाग होता है वो परिदल होता है। बाद में हम बात करते हैं अनिषेक फलन। अनिषेक फलन जो है वह दो शब्दों से मिलकर बना होता है, अ प्लस निषेक से। अ का मतलब है नहीं और निषेक का मतलब है निषेचन। यानी इसमें कहने का मतलब ये है कि जो फल का निर्माण होगा वह बिना निषेचन क्रिया के फलस्वरूप होगा अथवा इसमें निषेचन क्रिया नहीं होगी। कभी-कभी फल बिना निषेचन के ही उत्पन्न हो जाता है, यानी इसमें निषेचन क्रिया है वह नहीं होती और सीधे फल का निर्माण होता है। ऐसे फलों को क्या कहते हैं? अनिषेक फलन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल केला हो गया, अंगूर हो गया आदि। तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी इतनी थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल cp study को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक, कमेंट ज़रूर करना। Thank you guys.